Hey, what's up guys, welcome back to new video.
हमारा भारत देश एक ऐसा देश है जहाँ अनेकता में ही एकता वाला देश कहा जाता है और कहा जाता है भारत में आपको कई सारी खूबसूरत चीज़ें देखने को मिल जाती है और कई सारे रोचक मंदिर भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। उसमें से एक है बद्रीनाथ का मंदिर। तो आज हम बात करने वाले हैं बद्रीनाथ के मंदिर के facts के बारे में, तो आप बने रहिए हमारे साथ।
भगवान बद्रीनाथ को बद्री विशाल नाम से भी जाना जाता है। बद्रीनाथ धाम को बद्री नारायण के भी कहा जाता है। पर क्या आपको पता है ये कहाँ स्थित है? मैं बता दूं, भारत के uttarakhand के राज्य में चिलमुली जिले में यह स्थित है। और यह शास्त्रों में भी एक लिखा गया है कि बद्रीनाथ के धाम का दर्शन एक बार इंसान को पूरे जीवन काल में कम से कम एक बार तो इसके दर्शन करने ही चाहिए।
वाह। बद्रीनाथ मंदिर के जो पुजारी होते हैं वो शंकराचार्य के वंश होते हैं, जो रावल भी कहलाते हैं। इस मंदिर के पुजारी जब तक रावल के पद पर है उसे ब्रह्मचारी का पालन करना पड़ता है। और इस मंदिर को लेकर एक मान्यता भी है कि बद्रीनाथ के दर्शन से पहले आपको केदारनाथ मंदिर के दर्शन करने चाहिए।
क्या आप जानते हैं बद्रीनाथ मंदिर में हिंदू के देवता यानी कि विष्णु भगवान के एक रूप की पूजा की जाती है, बद्री नारायण। ये मूर्ति एक मीटर यानी कि तीन पॉइंट तीन फुट लंबी है शालिग्राम जी की। और यह एक मंदिर की मूर्ति से मान्यता है कि आठवीं सदी में शंकराचार्य ने एक कुंड में से, नारद कुंड में से निकालकर इस मंदिर में स्थापित की थी मूर्ति को।
uttarakhand के बद्रीनाथ मंदिर की महिमा का वर्णन श्रीमद् भागवत, केदारखंड, स्कंद पुराण आदि में उनकी जगहों पर आता है। क्या आपको पता है बद्रीनाथ मंदिर में सोने का छत्र और ऐसे कई सारी सोने की चीज़ें महारानी अहिल्याबाई ने चढ़ाई थी। पर
बद्रीनाथ धाम के बारे में कहा जाता है जो भी एक एक बार बद्रीनारायण की परिक्रमा करे उसे पृथ्वीदान का फल मिलता है। बद्रीनाथ मंदिर की ऊंचाई 1048 फुट है। बद्रीनाथ चार धामों में से आते हैं। ये चार धाम इस प्रकार से है, बद्रीनाथ, द्वारका, जगन्नाथपुरी एंड रामेश्वरम। ये चार धाम प्रमुख धाम है। लोग ये भी कहा जाता है कि बद्रीनाथ मंदिर को जो दर्शन करे उसे यमुनोत्री, गंगोत्री और केदारनाथ के भी दर्शन करने चाहिए, क्योंकि ये चारों को मिलाकर छोटा चार धाम कहा जाता है। क्या यह बात आप जानते हैं?
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
बद्रीनाथ मंदिर से कहावत से भी जुड़ी है, जो भी जाए बद्री वो नाई आदरी, यानी कि जो भी इंसान एक बार बद्रीनाथ के दर्शन कर लेते हैं उसको पृथ्वी में वापस जन्म नहीं होगा।
आपको इस वीडियो में बद्रीनाथ मंदिर के facts कैसे लगे और ऐसे कई सारे facts हो गए जो हमें नहीं पता होगा, अगर आप जानते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।